Good morning student of class fourth I am Taruna Rathi और साइंस टीचर मैंने आपको साइंस में nine chapter the solar system explain हो चुका था और इसके वर्ड मीनिंग भी हो चुकी थी और इसके गिव अ सूटेबल वर्ड ये भी हो चुके थे। उसके बाद में आपके हैं गिव इट अ थॉट इसमें what do you think would have happen if planet did not revolve around the sun in fix orbit यानी अगर प्लेनेट सन के फिक्स ऑर्बिट में, यानी एक कक्ष में, एक निश्चित फिक्स में निश्चित टाइम में नहीं घूमेंगे तो क्या होगा सोलर सिस्टम में? तो इसका आंसर है यहाँ पे देखो the balance of the solar system will be spoil जो सोलर सिस्टम का जो बैलेंस है, जो गतिविधियाँ चलती है, जो दिन रात बनते हैं, जो मौसम चेंज होते हैं, वो सारे जो है स्पॉइल यानी बेकार हो जाएँगे, ख़राब हो जाएँगे, नहीं चलेंगे। तो the balance of the solar system will be spoil इसका ये आंसर है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है explain solar system with the help of well label diagram इसका एक डायग्राम बनाना और सोलर सिस्टम के बारे में आपको एक्सप्लेन करना है। तो इसका आंसर आपका पेज नंबर सेवेंटी पे पड़ा है, देखो। पेज नंबर सेवेंटी पे आपके डायग्राम है और ऊपर एक लाइन लिखी हुई है, द सोलर सिस्टम आपको ये हेडिंग डाल के ये लिखना है, the eight planet along with the sun in the centre make up the solar system. जो एट प्लेनेट होते हैं, जो ग्रह होते हैं, जो सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं, वो सौर मंडल कहलाता है। इसमें आपके देखो सूर्य और उसके चारों ओर जो चक्कर लगाते हुए ग्रह दिख रहे हैं, तो ये आपको डायग्राम कॉपी में नोट करना है, बनाना और ये लाइन भी लिखनी है। The eight planet along with the sun in the centre make up the solar system, ये इसका आंसर है। नेक्स्ट है आपका how are the star different from the planet. Star planet से डिफरेंट कैसे होते हैं, इसका आंसर यहाँ लिखा है मैंने। आंसर सेकंड देखो आप, स्टार क्या होते हैं, a huge ball of the bright hot gases, यानी एक बहुत बड़ा आग का गोला होता है, इसमें बहुत हॉट गैसेज होती है। और प्लेनेट क्या होता है, लार्ज राउंड हेवनली ऑब्जेक्ट होता है जो स्पेस में सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं। प्लेनेट प्लेनेट का मतलब ग्रह होता है जो सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं, और स्टार जो है जो सूर्य की रोशनी से चमकते हैं, जो हॉट गैसेज होती है। तो ये इसमें डिफरेंस है एक। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका थर्ड वाला, why is life possible on the only on the earth not any other planet, यानी अपना जो जीवन है ओनली फॉर पृथ्वी पर ही क्यों संभव है और दूसरे प्लेनेट पे क्यों नहीं है। तो इसका आंसर यहाँ पे लिखा है because the right distance from the sun, क्योंकि हमारी जो पृथ्वी है सूर्य से निश्चित दूरी पर है। प्रेजेंस ऑफ द वाटर है, यहाँ पे पानी है, ऑक्सीजन गैस है, ग्रीन प्लांट है, वेरिड एनिमल है, ये सारी चीज़ें जो है हमारा जो जीवन है पृथ्वी पर संभव बनाती है। तो because the right distance from the sun, presence of the water, oxygen, green plant, varied animal are all responsible for life on the earth. तो ये इसका आंसर है, बहुत ही सरल है और यहाँ पे अपना ये चैप्टर पूरा हो जाएगा। नेक्स्ट आपका चैप्टर है, आई थिंक आपका चैप्टर है इलेवन वाला, वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में एक्सप्लेन करूँगी। एयर वाटर एंड वेदर वाला है, तो ये मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में एक्सप्लेन करूँगी। आज के लिए इतना ही। Thank you, have a nice day.